हेलो एवरीवन, नमस्कार। आप सभी का मेरी क्लास में स्वागत है। अपन पढ़ रहे थे अम्लसार के कुछ ऐसे यौगिक जैसे नमक है, कास्टिक सोडा है, बेकिंग सोडा है, प्लास्टर ऑफ पेरिस है, धावन सोडा है। तो इनके बारे में अपन कल की क्लास के अंदर अध्ययन कर लिया था। आज अपन पढ़ते हैं इनसे आगे साबुन और अपमार्जक के बारे में कि साबुन क्या होता है, अपमार्जक क्या होता है, इनका प्रयोग कैसे करते हैं अपन और इनकी प्राप्ति कैसे की जाती है, इनका निर्माण कैसे किया जाता है। तो बात करते हैं अपन साबुन के बारे में। साबुन जिसे अपन कहते हैं सोप। ध्यान दीजिए मित्रों, साबुन का निर्माण करने के लिए अपन वसीय अम्लों की क्रिया किससे करवाते हैं? Sodium hydroxide. अपन देखो, जब अपन ने पढ़ा था कास्टिक सोडा के बारे में तो उसके अंदर अपन ने पढ़ा था कि इसका निर्माण वो साबुन अपमार्जक के अंदर किया जाता है। तो वसीय अम्लों की क्रिया किससे करवाते हैं? सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से करवाने पर अपन को क्या प्राप्त होता है? साबुन। और साथ में एक सह उत्पाद के रूप में ग्लिसरॉल है वो प्राप्त होता है। अब ध्यान दीजिए, ये वसीय अम्ल कौन-कौन से वसीय अम्ल हो सकते हैं? जैसे ओलिक एसिड है, पामिटिक है, पोमिटिक अम्ल है, ये इस प्रकार के अम्ल होते हैं। और ये जो अम्ल है ये कार्बन की एक लंबी श्रृंखला होती है। क्या होती है? कार्बन की एक लंबी श्रृंखला के रूप में व्यवस्थित होते हैं। कार्बन का एक गुण होता है कि वह कार्बन कार्बन से जुड़कर एक लंबी श्रृंखला का निर्माण करता है, जिसे अपन श्रृंखलन कहते हैं। तो ये जो वसीय अम्ल होते हैं ये भी क्या होते हैं? कार्बन की एक लंबी श्रृंखला, कार्बन की एक लंबी श्रृंखला अपन कह सकते हैं। इसके अंदर कार्बन है वो 12 से 18 तक कार्बन इसके अंदर पाए जाते हैं। अब ध्यान दीजिए, इतने इसके अंदर कार्बन है, जैसे अब बार बार इस प्रकार के कार्बन को अपन लिख नहीं सकते, तो इनकी जगह अपन क्या यूज करते हैं नॉर्मली? इनकी जगह अपन यूज करते हैं आर। क्या यूज करते हैं? आर। जो ये हमारा आर है वह किसको प्रदर्शित करता है? वह कार्बन की लंबी श्रृंखला को प्रदर्शित करता है। अब बात करते हैं इसी अभिक्रिया को अपन समझते हैं रिएक्शन के द्वारा, अभिक्रिया के द्वारा कि किस प्रकार अपन साबुन का निर्माण करते हैं और किस प्रकार इसके साथ में ग्लिसरॉल का निर्माण होता है। तो जैसे अपन लिखते हैं वसीय अम्ल के बारे में, C H two C O O R C S C O O R ये होगी अपने वसीय अम्ल। ये जो आर क्या है, ये आर क्या है, यही आर है कार्बन की लंबी श्रृंखला। किससे क्रिया कराते हैं? सोडियम हाइड्रोक्साइड से। अब इधर आप ध्यान दीजिए तो ये आपको पोर्शन दिखाई दे रहा है, यह भाग इससे क्या हो जाएगा? अलग हो जाएगा। और किसका निर्माण करेगा? साबुन का निर्माण करेगा। किसका निर्माण करेगा? साबुन का निर्माण करेगा। R C O O N A, ये ए छोटा है, स्मॉल है। अब ये क्या है? ये साबुन है। अपन इसको संतुलित करने के लिए आगे लिख सकते हैं तीन। ठीक है मित्रों, अब ये अपना क्या है? ये साबुन है। कैसे बना है? ये अपना तीन सोडियम, यहाँ पर तीन सोडियम, यहाँ पर तीन आर, तो ये तीन आर और ये सी ओ ओ ये इसके साथ में आ गया। अब पीछे अपने पास क्या बचा है? यहाँ बचा है सी एच टू। अब जो यहाँ पर ओ एस है इनको इसके साथ में जोड़ दिया, तो सी एच टू ये ओ एस, ओ एस हो गया, सी एस ओ एस को साथ जोड़ दो ओ एस, और सी एच टू के साथ में जोड़ दो ओ एस, तो क्या बन जाएगा अपना ग्लिसरॉल। तो ये हो गया C H two O H C H O H और C H two O S. तो ये अपना क्या है? ये अपना ग्लिसरॉल है जो साबुन के साथ में सह उत्पाद के रूप में निर्मात निर्मित होता है। तो ये हो गया अपना ग्लिसरॉल। अब ध्यान दीजिए, अब क्या किया जाता है, जैसे ही जब साबुन के साथ में ग्लिसरॉल को अलग करना होता है तो इसके साथ में मिला जाता है NaCl। NaCl के माध्यम से साबुन को अपन पृथक कर सकते हैं, लेकिन जब तक साबुन के साथ में ग्लिसरॉल जुड़ा हुआ है तब अपना साबुन कैसा होता है? पारदर्शी। कैसा होता है? पारदर्शी। और लेकिन जैसे ही साबुन से ग्लिसरॉल को अलग कर लिया जाता है तो साबुन कैसा हो जाता है? अपारदर्शी। जैसे आपने देखा होंगे पीएस के जो साबुन आते हैं वो कैसे होते हैं? सारे सारे पारदर्शी। इसका मतलब है वो साबुन के साथ में जो ग्लिसरॉल है उसको अलग किया हुआ नहीं होता है, वो साबुन के साथ में ग्लिसरॉल जुड़ा हुआ होता है। अतः अपन कह सकते हैं साबुन से ग्लिसरॉल पृथक करने पर साबुन अपारदर्शी अपारदर्शी हो जाता है। पारदर्शी अपारदर्शी क्या होता है? ऐसी वस्तु जिसके अपन आर पार देख सकते हैं तो वो तो होती है पारदर्शी, लेकिन ऐसी वस्तु वस्तु जिसके अपन आर पार नहीं देख सकते तो वो होती है अपनी अपारदर्शी वस्तु। तो साबुन से ग्लिसरॉल को पृथक करने पर जो अपन साबुन है वो कैसा हो जाएगा? अपारदर्शी। तो ये तो अपना साबुन का निर्माण हो गया। अब आगे बात करते हैं कि साबुन का अपन उपयोग कहाँ करते हैं। साबुन का उपयोग है सामान्यतः साफ सफाई के अंदर करते हैं। तो साबुन है वह हमारा साबुन कठोर जल में, कठोर जल में उपयोगी नहीं है। कहने का मतलब है उपयोगी नहीं है। कहने का मतलब यह है कि जो अपना साबुन है यह मृदु जल के अंदर आसानी से झाग देता है, लेकिन कठोर जल के अंदर यह झाग नहीं देता। इसका भी अपन कारण समझ लेते हैं। माना कि ये अपना साबुन है, जैसे ही अपन साबुन को क्या करते हैं, कठोर जल के अंदर घोलते हैं, तो कठोर जल के अंदर क्या होती है, अशुद्धियां पाई जाती है। जैसे कैल्शियम हो गया और मैग्नीशियम हो गया, इस प्रकार के आयन पाए जाते हैं। और जो ये आयन्स होते हैं कठोर जल के अंदर पाए जाने वाले आयन्स इस सोडियम को प्रतिस्थापित कर देते हैं। प्रतिस्थापित करने का मतलब है कि सोडियम को यहां से हटा देते हैं। अपन इसको आगे समझते हैं डिटेल से। बात करते हैं, साबुन होते हैं वो मृदु जल के अंदर झाग देते हैं, लेकिन कठोर जल के अंदर उपयोगी क्यों नहीं है? क्योंकि जो हमारा कठोर जल है, कठोर जल का मतलब है खारा जल। कठोर जल के अंदर क्या होता है, कैल्शियम और मैग्नीशियम की आयन पाए जाते हैं। इनके क्या पाए जाते हैं, आयन पाए जाते हैं। जैसे ही इन साबुन को अपन घोलते हैं एक कठोर जल के अंदर, तो ये जो आयंस होते हैं, ये आयंस इस सोडियम को यहां से प्रतिस्थापित कर देते हैं। क्या कर देते हैं मित्रों, प्रतिस्थापित कर देते हैं, सोडियम को यहां से हटा देते हैं और हटा के अपने लवण बना लेते हैं, अर्थात कैल्शियम और कैल्शियम और मैग्नीशियम के लवण बना लेते हैं। और जो ये लवण बनते हैं, यह लवण जल के अंदर क्या होते हैं, यह लवण जल के अंदर अघुलनशील है। कैसे हैं? अघुलनशील। और अघुलनशील होने के कारण हमारा जो यहाँ पर सोडियम था कपड़े की सफाई करने वाला, ये सोडियम तो यहाँ से अलग हो गया, तो अब यहाँ पर कपड़े की सफाई कौन करेगा? इसलिए कपड़े की सफाई वो नहीं हो पाती है, क्योंकि यह जो एसिड जो लवण बना है ये जल के अंदर क्या है, अघुलनशील। तो समझ में आ गया, यह ये अपनी होगी साबुन की कहानी। फिर तो जब साबुन कठोर जल के अंदर झाग नहीं दे पाता है तो इस समस्या से निपट निपटान करने के लिए अपन इसकी जगह अपमार्जक का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? अपमार्जक, डिटर्जेंट का प्रयोग करते हैं। और अब बात करते हैं अपन आगे कि डिटर्जेंट के अंदर ऐसा क्या होता है जो मृदु जल और कठोर जल दोनों में झाग या आसानी से कार्य कर पाता है। तो बात करते हैं अपमार्जक के बारे में।
कि डिटर्जेंट क्या होते हैं और ये कठोर जल के अंदर झाग क्यों देते हैं या कार्य क्यों करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जो हमारे डिटर्जेंट ये शब्द है, ये जो डिटर्जेंट शब्द है ये एक लैटिन भाषा के शब्द से बना है, लैटिन भाषा के शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है, जिसका अर्थ क्या होता है, टू वाइप क्लीन, अर्थात स्वच्छ करने वाला। क्या अर्थ होता है इसका? टू वाइप क्लीन अर्थात स्वच्छ करने वाला। अब बात करते हैं मित्रों, जो हमारे अपमार्जक होते हैं, यह सोडियम, सोडियम एल्किल सल्फेट, जैसे आर, यहाँ पर ऋणायन है, यहाँ पर धनायन है, और सोडियम एल्किल बेंजिल सल्फोनेट के बने होते हैं, जैसे आर, ये हो गया अपना बेंजीन, ये हो गया SO3 और ये हो गया अपना धनायन और ऋणायन। तो ये इस प्रकार के क्या होते हैं, अपने अपमार्जक होते हैं। अब ध्यान दीजिए, जैसे ही अपन अपमार्जक को कठोर जल के अंदर प्रयोग करते हैं, क्या करते हैं अपन, जैसे ही माना कि अपन ने क्या किया, अपमार्जक का कठोर जल में प्रयोग किया, तो कठोर जल के अंदर किस प्रकार के आयन पाए जाते हैं, तो कठोर जल के अंदर अपन ने बात की कैल्शियम है, और कौन सा आयन है, मैग्नीशियम। इस प्रकार के आयन्स कठोर जल के अंदर पाए जाते हैं और यह आयन जैसे ही सोडियम से क्रिया करते हैं और सोडियम से क्रिया करके किसका निर्माण करते हैं, लवण का। कैसे लवण, सोडियम और कैल्शियम और मैग्नीशियम के लवण का निर्माण करते हैं। और यह जो लवण होते हैं, यह लवण जल में क्या होते हैं, घुलनशील। लेकिन अभी अपने जस्ट पहले पढ़ा कि जो साबुन है, जो साबुन के अंदर जो सोडियम है उसके अंदर जो कैल्शियम और मैग्नीशियम के लवण बनते हैं, ये लवण जल के अंदर क्या होते हैं, अघुलनशील होते हैं। इसलिए जो हमारा साबुन है वो कठोर जल के अंदर कार्य नहीं कर पाता है। लेकिन इनको कठोर जल के अंदर घोलने पर जो यहाँ पर लवण का निर्माण होता है, ये लवण जल के अंदर क्या होते हैं, घुलनशील होते हैं। और घुलनशील होने के कारण ही जो सोडियम है वो क्या करता है, कपड़ों की सफाई करता है। फिर दूसरी बात करते हैं, ये जो अपमार्जक होते हैं, ये अपमार्जक वातावरण के लिए हानिकारक होते हैं। हानिकारक का मतलब है कि इनका अपघटन है वो जल्दी से नहीं हो पाता है, लेकिन साबुन का है वो अपघटन आसानी से हो जाता है। तो ये हमारे अपमार्जक है वो पर्यावरण के लिए क्या होते हैं, पर्यावरण के लिए हानिकारक है, लेकिन जो साबुन से वे साबुन अपने लिए वातावरण के लिए हानिकारक नहीं है, क्योंकि उनका आसानी से अपघटन हो जाता है। जो और जल के अंदर या कठोर जल में घुलनशील होने के कारण ही अपन अपमार्जक का साबुन की तुलना में व्यापक तौर पर उपयोग करते हैं इनका। अब फिर बात करते हैं जो कपड़े के अंदर जो सफाई है वो सफाई का कार्य किस प्रकार होता है। सफाई के अंदर एक मिसेल का निर्माण होता है। तो अपन आगे बढ़ते हैं मिसेल की संरचना के बारे में कि मिसेल का संरचना का निर्माण किस प्रकार होता है। अब बात करते हैं अपन मिसेल निर्माण सफाई के दौरान। मिसेल निर्माण, ध्यान दीजिए मित्रों, इसके अंदर जैसे अपन सूत्र की बात करते हैं तो ये तो अपने पास होगी कार्बन की लंबी श्रृंखला। जैसे ही अपन इसको जल के अंदर घोलते हैं तो यह आयनों के अंदर क्या हो जाती है, विभक्त हो जाती है। तो ये होगा, वापस यूँ क्या यूँ लिखते हैं, जो यहाँ से ये क्या हो जाती है, अलग हो जाती है, यहाँ पर ऋणायन यहाँ पर धनायन, तो ये ऋणायन और ये है धनायन। अब इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, आर भी लिख सकता हूँ, क्योंकि ये कार्बन की लंबी श्रृंखला, इसको बार बार लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो ये मैंने इसकी जगह लिख दिया R C O O N A, जल के अंदर घोला तो क्या बना, आर सी ओ ओ और एन ए। अब ध्यान दीजिए यहाँ प्रकार के ये जो हाइड्रोकार्बन्स है ये तो होता है जल विरागी, कैसा है, जल विरागी, और यह है जलरागी, अर्थात जल से स्नेह करता, अपन इसको कह सकते हैं जल स्नेही भी कह सकते हैं। ये हो गया जल विरागी, या इसको अपन कह सकते हैं जल विरोधी, दोनों एक ही बात है। अब ध्यान दीजिए, यह जो भाग है ये जल से दूर भागता है, जल से क्या होता है, दूर भागता है, तो किसकी तरफ आकर्षित होगा, मैल की तरफ यह भाग आकर्षित होगा, और यह भाग जल के अंदर क्या होता है, घुल जाता है। अब जैसे बात करते हैं, माना कि अपन ये जो हाइड्रोकार्बन की लंबी श्रृंखला है इसको अपन इससे भी प्रदर्शित करते हैं। ये क्या है, ये हाइड्रोकार्बन की लंबी श्रृंखला है और ये अपना सोडियम है, इसको अपन इस, इस डॉट के द्वारा भी अपन प्रदर्शित कर सकते हैं। अब माना कि ये कोई कपड़ा है और कपड़े के ऊपर क्या है, कोई मैल है, कपड़े के ऊपर क्या है, कोई चिकनाई है, और जैसे ही मैंने कपड़े को जल के अंदर हाँ, घोला और इसके अंदर साबुन डाला, तो अब क्या होता है, जो जल विरोधी सिरा है, जो जल विरागी है, ये तो क्या होता है, जल से दूर भागना चाहता है। और जैसे जल से दूर भागेगा तो जाएगा कहाँ, मैल या चिकनाई या गंद की तरफ क्या होगा, आकर्षित होगा। तो यह, और जो अपना सोडियम है ये तो क्या हो जाएगा, आसानी से घुल जाएगा जल के अंदर। तो सोडियम को अपन इस प्रकार प्रदर्शित कर सकते हैं। ये तो अपने क्या है, सोडियम है। और ये जो लंबी श्रृंखला है ये अपने कौन सी श्रृंखला, ये यही श्रृंखला है हाइड्रोकार्बन की लंबी श्रृंखला। इस प्रकार ये मैल की घेराबंदी कर लेते हैं, आपस मैल के सारों और हाँ, आ जाते हैं। अब जो ये सोडियम है ये तो भागना चाहता है जल के अंदर, क्योंकि जल स्नेही कौन है, सोडियम है। और ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये कौन सा भाग है, ये ये भाग है R C O N A, N A, N A तो इसके साथ में है ये एन ए। अब बात करते हैं, जैसे ही ये जो हाइड्रोकार्बन की लंबी श्रृंखला है, पहले भी ये भी वजनदार होती है, इनका क्या होता है, वजन होता है, लेकिन साथ में जो ये मैल है, जो चिकनाई कण है, ये भी इनके साथ में आ जाता है, तो और इनका वजन होता है। और जैसे अपन इनको किसी बर्तन के अंदर बार बार ऊपर नीचे, माना कि ये पानी है और इस पानी के अंदर कपड़े को अपना बार बार डुबोते हैं, बाहर निकालते हैं, डुबोते हैं, बाहर निकालते हैं, तो इनके अंदर जो वजनदार श्रृंखला है वो क्या होती है, मैल के रूप में इसके पेंदे की में जम जाती है और कपड़ा अपना क्या होता है, साफ हो जाता है। कहने का मतलब है जो यह जल विरागी, ये जल विरोधी, ये जल से दूर भागता है तो किसको आकर्षित करता है, ये मैल की ओर आकर्षित करता है। लेकिन जो सोडियम है वो इस हाइड्रोकार्बन से जुड़ा हुआ रासायनिक क्रिया के द्वारा, और यह सोडियम इसको क्या करता है, बाहर की तरफ खींचता है। लेकिन ये कहाँ जाना चाहता है, ये मैल की तरफ या चिकनाई की तरफ जाना चाहता है। और जो भी हमारी चिकनाई या कोई गंदगी है वो किसके अंदर विलय होती है, इसके अंदर आसानी से क्या होती है, विलय होती है। और इस प्रकार क्या हो जाती है, एक संरचना का निर्माण होता है। इस संरचना को अपन कहते हैं मिसेल। क्या कहते हैं, मिसेल संरचना कहते हैं। बीच में क्या है, बीच में मैल का दाना है और चारों तरफ ये हाइड्रोकार्बन की लंबी श्रृंखला और सबसे बाहर की तरफ जो सोडियम हाइड्रोकार्बन की श्रृंखला को क्या करता है, जोड़े रखता है। तो ये जो संरचना होगी, ये संरचना होगी अपनी मिसेल निर्माण। तो अपने इस, इस वीडियो के अंदर, इस क्लास में अपने साबुन के बारे में, अपमार्जक के बारे में और मिसेल निर्माण की संरचना के बारे में पढ़ा। आप इनको पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। Thank you, all the best.